इससे पहले हम Trinometry का Part 1 और Part 2 पढ़ा रखे हैं, उसके बाद Part 3 हम यहाँ से concept बीद क्या चीज कोस्टन करेंगे, क्या concept और कोस्टन करेंगे, देखेंगे यहां से, जाएं, फर्मूला होता है, इसको याद रखेंगे आप लोग, तो उसी परकार से, कि एक स्कुť फिट्टा माइनस अगर बोले 10 स्कुई फिटा is equal to 1 होगा want क्या एक किए स्कुई स्कुई 6 फिट्टा ये plus में 10 Squ स्कुई 7 होगा तो उसी परकार से स्कुई 6 होगा माइनस 10 nam 2 होगा क्या तो उसी परकार से अभ minus b2 का formula आप लोग पढ़ रखे हैं क्या हाँ उमिद रखते हैं कि आप लोग पढ़ रखे होंगे कि a2 minus b squat meno two होता है a plus b into क्या होता यह-b तो उसी परकार से अगर हम इसको A माने बी माने हैं तो यह marach b2 का formula लगा देता है जाफमे तो क्या होगा c square theta माइनस 10 स्कुर्ड ठेटा तो सेक ठेटा पलस कौर 10 ठेटा इंटू में सेक ठेटा माइनस 10 ठेटा होगा क्या अच्छा उसी परकार से सेक ठेटा पलस 10 ठेटा इस उकल टू ये इंटू में है तो ये क्या डिवाइड में जाएंगे क्या तो 1 वाइ सेक ठेटा ये क्या होगा माइनस 10 ठेटा होगा क्या अब देखिए इस पर एक कुस्सान आएगा अब ये कैसा कुस्सान आएगा उस पर हम बात करते हैं यानि सेक ठेटा पलस 10 ठेटा याद रखेंगे is equal to 1 by sec theta minus 10 theta यानि यह अगर plus में है तो inverse जाएगा तो क्या होगा minus में हो जाएगा है ना उसके बाद यह concept हम चलिए यह concept है कि if यदि sec theta plus 10 theta is equal to अगर A है यह अगर बोले तो कोई numerical value को denote करता है यानि कोई भी number होगा 1, 2, 3, 4 sec theta plus 10 theta is equal to A है अगर हम तो क्या होगा तो देखिए यहां पर sec theta plus 10 theta is equal to क्या होगा 1 by sec theta minus 10 theta यानि इसी का क्या हुआ inverse हो गया यह क्या होगा inverse हो गया तो यह क्या होगा 1 by A होगा क्या जब 1 by A होगा तो क्या 10 से 10 कट जाएगा क्या क्या क्योंकि यह plus में यह minus में है तो 2 sec theta is equal to A ये plus में 1 by A होगा क्या उसी परकार से अगर हम sec theta की बात करें 2 sec theta की बात करें तो ये क्या LCA में A हो जाएगा यहाँ पे कुछ नहीं है तो ये 1 होगा तो ये क्या होगा A square plus 1 होगा क्या तो उसी परकार से अगर sec theta का अगर हमको value find out करना होगा तो A square plus 1 by क्या होगा 2 A होगा क्या इसको आपको anyhow याद रखना है अब इस पे अगर हम sec theta की बात करें sec theta की बात करें तो sec theta क्या होता sec theta is equal to इससे पहले हम बताए थे कि क्या होता है hypotenuse यानि H यानि कर्न होता है और क्या होता है base होता है, base बोले तो अधार ये होता है, H होता है, ये क्या होता है B होता है, अगर हम यहां से एक right angle triangle का formation करें देखिएगा थोड़ा सा board थोड़ा सा छोटा है इसके कारण issue आ जाती है देखिए अगर हम यहां पे एक triangle का formation करें, triangle क्या बनाए एक ट्रेंगल बनाए तो अगर हम ये A B भर्टेक्स और ये C भर्टेक्स है ना ये क्या होगा हम इसा बेस होगा ये परपेंडिकुलर होगा ये हाइपोटेनस होगा है ना तो ये हाइपोटेनस क्या है ए सेक के लिए A square पलस 1 है तो ये क्या होगा A square पलस 1 है और क्या है बेस क यह 2A है अच्छा यह है hypotenuse A square plus 1 और base क्या है 2A है तो पाइथागोरस दर निकालिएगा तो A square minus 1 हो जाएगा पाइथागोरस क्या होता है तो पाइथागोरस यह होता है कि A square plus B square is equal to क्या होता है C A square है ना अब A B क्या है यानि अगर हम बोले तो base K square plus क्या चीज़ perpendicular k square is equal to क्या होता है? इससे अगर हम लिका लेंगे तो ये क्या निकल जाएगा? perpendicular आपका निकल जाएगा a square minus 1 यहाँ इसका बहुत important है अगर आपको ये formula याद भी नहीं है तो अगर ये आपको पता है न तो इसके base पे आपका सारा का सारा question यूँ ही बन जाएगा base हमेशा trigger function में 2a होता है ये a square minus 1 होता है ये a square plus क्या होता है? 1 होता है अब देखिए इसके बाद हम को चलिए यहाँ से question का सुरुवात करते हैं इससे पीछे जो concept बताएं उसी पर अधारित हैं अब देखिए sec theta plus 10 theta is equal to क्या है? 2 है if condition है sec theta plus 10 theta is equal to क्या है? 2 है then they find the value of sec theta then they find the value of sec theta आपको sec theta का value बोल रहा है find out करने के लिए तो अब क्या करें हम? हम बताएं कि ये दिया हुआ है sec theta plus 10 theta is equal to क्या चीज़? 2 solution की बात कर रहे हैं 2 दिया हुआ है अब देखिए sec theta minus 10 theta अगर हम निकाल दे sec theta minus 10 theta की बात करें तो हम बोले जैसी अगर हम minus करते हैं तो क्या होता? inverse हो जाता है तो ये 1 by 2 हो जाएगा क्या? अब जब 1 by 2 हो जाएगा तो क्या ये 10 से 10 cancel हो जाएगा? अब sec theta और ये एक sec theta 2 sec theta हो जाएगा क्या? अब 2 sec theta अगर हो गया तो ये क्या होगा? इसको भी add करेंगे तो 2 plus 1 by 2 होगा क्या? अगर 2 sec theta is equal to क्या होगा? 2 2 जा क्या होगा? 4 होगा 2 LCM लेंगे तो 2 2 जा 4 यानि 2 दूना 4 और क्या होगा? एक 5 और 5 बटा क्या होगा? 2 होगा अगर हम बात करें sec theta तो ये 2 कहां? divide में आ जाएगा तो 5 by कितना? 2 2 जा क्या होगा? 4 यानि क्या होगा? sec theta is equal to 5 by 4 आ गया क्या? अब देखिए इतना करने का कोई आवा सकता नहीं या आपको हम concept बता दिये है इतना कोई आप करने का कोई आवा सकता नहीं है देखिए अभी का जो भी paper होती है, exam होती है अब time का exam होता है question का exam नहीं होता है sir time का exam होता है आपके पास अगर time को tackle कर पाड़े हैं तो आपका paper अच्छा जाएगा अन्याथा paper नहीं जाएगा mathematics तो सब के आते हैं mathematics सब को आते हैं देखिए एक बात मैं बोलू विशेश तो मैं बोलता नहीं हूँ एक बात मैं बोल रहा हूँ कि अगर आप लोग जो जो विद्यार्थी भाई जो जो friends अगर मेरा वीडियो को देख रहे हैं तो ये मेरे को जरूर आप लोग कहां से ये वीडियो देख रहे हैं अगर कोई भी सर्थे हैं यानि दिल्ली से हैं पतना से हैं जहांसे भी हैं जैपूर से राजस्थान से, toあの बैंगलोर से हैं तो आप हमको comment में जरूर करें कि bro, sir, कि हम यहां से हैं चलिए हम BCS बात नहीं करते हैं, आते हैं question पर, अच्छा एक बात करते हैं कि सेक ठिटा आ गया कितना, 5 by 4, answer मेरा आ गया, अब तो answer आ गया, लेकिन अब one day exam की बात करें, तो time को बचाना है मेरे को, तो time को बचाना है, तो हमको याद रखना है, कि sir आप बताए थे क्या, कि य यह जो होती है, बेस होती है, और बेस की बात करें, तो बेस क्या होता है, 2a होता है, और हाइपोटेनस में बताए थे कि a square plus 1 होता है, a square यानि यह 2 दिया हुआ है, और यह क्या होता है, a square minus 1 होता है, यानि परपेंडिकुलर की बात करें, यह p होता है, परपेंडिकुलर, य यह हाइपोटेनस करन होता है और यह बेस यानि अधार होता है तो यह होता है परपेंडिकुलर एसक्वाइर माइनस वन और क्या बेस होता है टू ए और हाइपोटेनस एसक्वाइर प्लस वन होता है अगर हमको निकालना था क्या सेक ठिटा तो सेक ठिटा इसकल टू क्या होता है percent हेप श्रीट्टा इस्कॅल तो होता है से क्धिकंद पहने च्रिक आई होता है एक बाइस बाइस में इस उता है यानि हाइपोटेनस अब अधार होता है अब देखे से erीक ट़िता कर्ण बाटा मनें किया होता है अधार होता है अगर हम यहां तो यह क्या नघिंद क diversion दखते हैं तो, तुटुजा 4 या1 कितना हो जाएगा? यह 5 हो जाएगा क्या है? एक यह 2 का a square है यह क्या है? ए2 का a square है तो टुटुže क्या होगा? 2 into 2 क्या होगा? 4 होगा? होगा, माइनस 1 होगा? तो यह क्या होगा? 3 वेज वोगा, अब देखें, कि यहां triplet form कर रहा है हम triplet आगे बताएंगे कि triplet क्या होता है जैसी triplet अगर form करता है तो right angle triangle का formation हो जाता है यहां right angle triangle हो गया 3, 4, 5 यह right angle triangle होता है अब देखें से ठीटा h by b होता है क्या तो h क्या है यहां तो h केतना है यहां 5 आया क्या और b क्या है B ये 4 आया क्या तो क्या आंसर मेरा आगया क्या 5 by 4 आगया क्या तो ये हमको समझाने में थोड़ा अपसा समय लगा है और याथा आपको अगर याद रहता ये कि 2A होता है A square plus 1 होता है A square minus 1 होता है तो direct हम निकाल सकते थे कि से एक ठीटा H by B होता है तो H में A square plus 1 यानि कितना 2 2s आ 4 4 आ 1 कितना 5 और base में क्या होता है base में 2A होता है तो 2 2s आ 4 वगा 5 by 4 आंसर होता है है ना? चलिए उसके बाद हम बताए चलिए ये question number second है अब second में पूरा का पूरा function है sin cos cos sec 10 सबका सब function का value हमको find out करना है यानि इफ यदि sec ठिटा plus 10 ठिटा इसकल टू क्या है 2 है then find the value of क्या चीज़ ये अब इसका हमको value find out करना है आप सर बताए कि सर sec ठिटा का तो value find out करा दिये है उसी परकार से सबका value हमको find out हो जाएगा देखे तुरत जस्ट अब हमको वो पुड़ा basic नहीं चलना है अना वो हम right angle triangle के basis पे चलेंगे देखे right angle triangle में हम बताए थे base में ये 2 होता है hypotenuse में क्या करन में क्या होता है ये a square plus 1 होता है ये क्या होता है a square minus 1 होता है होता है क्या तो अब देखे ए के जगा पे जो value दिया होता है वो put कर देंगे तो क्या होगा a का square यानि 2 का square 4 और 4 और 1 कितना 5 तो ये हो जाएगा 5 ये होगा 2 और a कितना है 2 तो ये 2 into 2 क्या होगा ये 4 हो जाएगा base और perpendicular की बात करें तो a square है तो a कितना है फिर यहां 2 है 2 का square क्या होगा 4 होगा माइनस 1 तो ये क्या हो जाएगा perpendicular ये 3 हो जाएगा तो जैसी जब ये find out हो जाएगा तो कोई भी sine का value अगर आपको निकानना हो किसी भी function का as it is unique जाएगा आपको जैसे देखिए sine theta is equal to होता है P by H क्या होता है P by H cos theta क्या होता है sine का inverse होता है तो ये H by क्या हो जाएगा P अब cos theta की बात करें तो ये क्या होता है B by H होता है क्या होता है B by H होता है अब उसी परकार से cos का inverse क्या होता है सेक तो inverse बोले तो क्या होता है यह होता है यह होता है और यह क्या होगा भी हो जएगा उसी परकाट तेनट हिट्टा की बाद करें तो यह होता है टो यह यह था हूता है अब देखिए यह यह T by H है तो P क्या है, जह 3 है और H कितना है 5 है तो यह क्या होगा, 3 by 5 होगा wie answer आज क्यों अच्छा अब CAUSEC THITA की बात करें तो CAUSEC THITA इसका inverse होगा तो यह 5 by 3 होगा क्या CAUSEC THITA B by H होता है तो B कितना है 4 है? Mit 4Y 5 होगा क्या, अब Living these time P by B होता है तो यह क्या है मेरा यहां P perpendicular 3 है और B क्या है B यहां क्या है 4 है तो क्या 3 by 4 होगा क्या उसी परकार से cot theta क्या B by P है तो B क्या है यहां पर 4 है और P क्या है P क्या है 3 है तो क्या 4 by 3 होगा क्या यानि कहने का मतलब 10 का inverse होता है तो 4 by 3 होगा क्या तो answer ने निकल गया किया सबका जब आंसर निकल गया तो यूहीं इस पर फिर एक कोस्टन कड़ाते हैं उसके बाद हम फिर नेक्स्ट कंसेप्ट बताएंगे चलिए यह संबर थड़की बात करें थड़की बात करें यहां पर दिया हुआ इसको हम करेंगे कंसेप्ट नहीं जाएंगे इसको हम डारेक्ट राइट एंगल ट्रेंगल का यह कर देते हैं देखेए जैसे क्यूंकि मेरे को टाइम बचाना है हम दोनों बेसिक लेके चलते हैं पहला कोस्टन में हम बेसिक लगाएंगे उसके बाद जितना भी कोस्टन होगा उसमें बेसिक जो कंसेप्ट होगी उसको कंसेप्ट को लेके चलेंगे कोई ट्रीक नहीं होती है सब कंसेप्ट होती है उसको अंप्रूव भी कर रखेंगी कैसे हुआ है यह बात करें तो यह होता है बेस में क्या होता है यह 2A होता है आप लोग भी रट लीजिए यह 2A होता है यह क्या हो हुआ कि a square plus 1 है 2a है a square minus 1 है तो a के जगा पर कितना भैलू दिया हुआ है यहां 4 है इसे पिछला question में 2 दिया हुआ था यहां क्या है 4 है अब देखिए यहां minus है फिर भी बनेगा उसमें क्या था plus था इससे कोई problem नहीं minus है फिर भी बनेगा question तो क्या होगा यह 4 है तो a के जगा पर 4 क्या करेंगे put करेंगे तो क्या होगा 4 into 2 क्या 8 होगा क्या उसी परकार से अगर a का value 4 है तो 4 का square अगर करेंगे तो 4 into 4 क्या होगा 16 होगा a plus 1 is equal to क्या 17 होगा क्या है है ना हाइपोटेनस 17 होगा क्या अच्छा उसी परकार से अगर हम बात करें तो a का value कितना है 4 है तो क्या होगा 4 का square कितना होगा 16 और minus 1 कितना 15 होगा क्या अजब पूरा base base perpendicular hypotenuse अगर मेरा find out हो गया तक क्या sin theta नहीं निकल दाएगा क्या तो sin theta की बात करें तो sin theta is equal to क्या होता है P by H होता है क्या अजब P by H होता है sin theta तो perpendicular क्या होगा पी यहां आ गया क्या 15 क्या गया 15 और H क्या आ गया 70 आंसर आ गया क्या अब देखिए यह figure आपको ड्रो नहीं करनी है है नहीं ऐसा नहीं कि हम figure ड्रो करना हम को जिस चीज को आब सकता हो उस चीज को ही हम denote करेंगे लिखेंगे और answer put out कर देंगे डारेक्ट जैसे मेरे को sin theta निकाल ला था तो sin theta आप देखिए sin theta हम जानते कि p by h होता है आप जैसी p by h होता है तो p क्या होता है a square minus one होता है h a square plus one होता है तो a square minus one तो a क्या है four है तो four fours आ कितना 16 और 16 में से one अगर करेंगे तो क्या होगा 15 होगा और जैसी है तो ह में a square plus 1 करेंगे तो क्या होगा 4 फोर जा 16 होगा 16 प्लस वन क्या होगा 17 होगा अंसर आ गाइए कि है ना आप answer आ गिया अब देखिए उसके वाद हम एक और 4th question करेंगे उसके बाद हम जो भी 4 चलिए question number 4 देखते हैं और ये बहुत important question है question number 4 देखें ये क्या है शेक ठिटा प्लस 10 ठिटा is equal to root 2 plus 1 डिया हुआ question में तो क्या सेक ठिटा माइनस अगर 10 ठिटा लिखना चाहें तो क्या होगा sign change हो जाता है क्या हो जाता है sign change हो जाता है क्यों अगर इसका square और इसके square का अंतर यानि difference अगर 1 हो गया तो क्या हो जाएगा direct sign change कर देंगे तो root 2 minus क्या होगा 1 होगा क्यों क्योंकि हम आगे बताएंगे कि क्यों हो जाता है ये minus हैना अभी फिलाल आप देखिए ये 10 plus में है ये minus में तो ये cancel हो जाएगा और क्या होगा ये 2 से search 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 और सेक ठिट्टा का भैलू कि बात करें तो ये क्या ये रूत 2 है, इत़ाला है क्या होता है треб , सेक ठिटा क्या होता है , यानि हाईपोटेनस होता है। और क्या होता है , अब हम '' skinny'' होता है,"sin होता है क्या चीज संसाइन खिटा प्येच क्या होता है रूट हो अरहिए फर्पेंडीकुलर बाई हाय पोटे as to मेरे कु यहां तो प्यांडे प्या से मैं तो फ्पाइबस कर लेंगे क्या चीज़ प्या प्येच कितना है रूट है है और बेस लोले तो बेस यह वन है इसको अगर हमको परपेंडिकुलर निकालना है तोवैंडिकुलर इसकल ट्व क्या होता है परपेंडिकुलर इसकल to यनि to Heap Claire is better . होता है यानि हाइपोटेनस का स्कोइर यानि कर्ण का स्कोइब minus BASE यानि अध़ार का SQUARE होता है क्या अच्छा एच का भायलू क्या है या एच का root 2 है, तो root 2 का SQUARE करेंगे तो root 2 into root 2 क्या होगा, two होगा क्या और ये क्या होगा, base का SQUARE तो base क्या है या, one है, तो one का square one ही वोता है तो क्या, P SQUARE पी स्कुए इस्कॉयर इस्कॉयर्टू क्या वन होता है तो vendorsด्क थीओंम ध्युं को अब 2 सेकेंड में आप यूंहीं सॉल्व कर दीजेगा देखिए कैसे अब बताते हम आपको यह इंपोर्टेंट है आपको बहुत कम ऐसा जगह है जो ऐसा कंसेप्ट आपको मिलेगा देखिए यूंहीं आप कैसे कर दीजेगा यदिस एक ठीटा पलस टैन ठीटा है ना अग कोई भी फॉर्मेशन हो यानि कोभी फॉर्मेट हो तो अगर यहां पर क्या होगा यह दूनों का स्कॉयर यानि यह दूनों का स्कॉयर का डिफ्रेंस अगर वन आ गया यानि रूट टू पलस वन यह दिया हुआ है गिवें दिया हुआ है अगर यह दूनों का स्कॉयर अगर difference में 1 आ गिया तो उसका भैलू sin theta का भैलू sin theta का भैलू जो होगी वो होगा छोटा भैलू उपर में और बड़ा भैलू क्या आएगा बीचे में तो अगर हम बात करें इसका square क्या होगा root 2 का square 2 1 का square 1 है ना तो 2 में से 1 को अगर घटाएंगे तो कितना बचेगा 1 difference 1 आया क्या तो sin theta का भैलू लिखना होगा इस concept में तो जो मेरा छोटा भैलू होगा वो मेरा अंस में होगा और जो बड़ा भैलू होगा वो कहा होगा हर में होगा तो 2 जो है छोटा है क्या चीज से 1 से है क् गलत 1 छोटा है 2 से तो 1 उपड़ होगा और क्या root 2 क्या होगा नीचे होगा तो आंसर होगा बस यही करना था यानि sin theta का भैलू इस condition में निकालना हो तो छोटा भैलू उपर और 12 भैलू क्या हा नीचे बस हो गया यानि 1 उपर में root 2 नीचे में है ना चलिए इसी के सांद 3rd पार्ट आपका complete हुआ आपसे उम्मीद है कि आप लोग वीडियो को अच्छे तरीका से देख रहे होंगे यह वीडियो को देखिए ज्यादा से ज्यादा देखने का कोशिस किजिए और रह गई क्या कि सर राइट डाउन करे या नहीं करे हम बोल रहे हैं कि इस वीडियो को है ना अपने हंड राइटिंग में उस नोट्स को हम आपको अबलेबल करा देंगे वो मेरा चाइनल है एक टेलीग्राम है ना मैट्स टाउट बाई केके सिंगानिया वहां पर आप जाईए और वहां से आप क्या कीजिए PDF मिल जाएगी है ना अभी PDF नहीं मिलेगा जब फिर आपको प्रॉब्लम मा जाएगी जीरोक्स करबाने में तो इसलिए सोच रहा हूं कि एक बाड़ाम पूरा ट्रीवों का दे दे तो 40 पेज 50 पेज होगा तो आप निकलवा लेगे है ना तो इससे असानी होगा और वीडियो को लास्ट में कॉमेंट जरूर करें है ना मे दूसरे चाइनल हो चाहिए दूसरे टीचर हो आफ्लाइन बैचेज में आप देख सकते हूं वहां पर आप सोतन तरह इसके लिए चलिए इसी के साथ है ना जय हिन जय भारत है ना